खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
वहीं बिहार के Patna AIIMS में देश में पहली बार कोरोना से जारी जंग को जीतने के लिए पहला हथियार तैयार करने की कवायद शुरू कर दी गई है। देश में सबसे पहले Patna AIIMS ने कोरोना वैक्सीन का ट्रायल सात लोगों पर किया। अभी तक कोरोना वैक्सीन का ऐसा ट्रायल देश में किसी भी संस्थान में नहीं हुआ है। इस तरह से Patna AIIMS कोरोना से लड़ाई के लिए सबसे पहले सामने आया है। ऐसे में कोरोना वैक्सीन का ट्रायल दिए शख्स जितेंद्र मुखिया से खास बातचीत की सहयोगी अभिषेक ने।
कोरोना पूरे विश्व में कहर बरपा रहा है, ऐसे में देशवासियों के लिए खुशखबरी है क्योंकि Patna AIIMS में अब कोरोना वैक्सीन का ह्यूमन ट्रायल शुरू हो गया है। हमारे साथ एक ऐसे शख्स हैं जिन्होंने अपने शरीर पे इस वैक्सीन का ह्यूमन ट्रायल लिया है। इन्हीं से हम जानते हैं कि ये ट्रायल कैसे हुआ और क्या कुछ हुआ इनके साथ। सर, आपका नाम?
मेरा नाम पूरा नाम नहीं बता सकता हूँ, कुछ गुप्त रखना है, कुछ कोड्स गुप्त रखना है, कुछ नेम्स गुप्त रखना है।
अच्छा, तो ये ह्यूमन ट्रायल जो हुआ कैसे हुआ?
ह्यूमन ट्रायल हुआ, पहले गए आपका सैंपल लिया, कोरोना टेस्ट, फिर बीपी, शुगर, ये सब चेकिंग हुआ। उसके तीन दिन के बाद आपको बुलाया जाएगा। अगर सब कुछ सही आता है, आप बिल्कुल पूर्ण रूप से स्वस्थ पाए जाते हैं, तो फिर आप पर वैक्सीन ट्रायल किया जाएगा। तीन दिन के बाद मुझे कॉल आया कि आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं, मेरी जांच हो गई है। उसके बाद मैंने वैक्सीन लगवाया।
कितने लोग थे ट्रायल देने में Patna AIIMS में?
Patna AIIMS में ट्रायल तो बहुत लोगों ने दिया होगा हमसे पहले, तो वो हमारे ग्रुप में छः आदमी का आ, कल वैक्सीन ट्रायल हुआ, वैक्सीन दिया गया, जिसमें चौवन से पचपन वर्ष के उम्र में मैं अकेला व्यक्ति था,
मतलब सबसे उम्रदराज में आप अकेले थे।
अकेला व्यक्ति।
कैसे इन्फॉर्मेशन आपको मिला कि ये ह्यूमन ट्रायल चल रहा है?
ये नंबर आ रहा था, अखबार में नंबर आ रहा, दैनिक जागरण में, भास्कर में, आप भी ट्रायल दे सकते हैं, लेकिन लोग हिम्मत नहीं जुटा पाते हैं। देश के लिए हिम्मत जुटाना चाहिए, अगर किसी न किसी को तो आगे आना ही होगा। जब देश पर सैनिक लड़ रहे हैं, पत्रकार लोग, आप लोग भी लड़ रहे हैं कोविड से, आपको भी हो सकता है, तो हर नागरिक की जिम्मेवारी बनती है। मैंने भी हिम्मत किया, ये बेड़ा उठाया कि पहला ट्रायल कराया जाए, जो होगा देखा जाएगा, लेकिन मुझे तो ऐसा कुछ साइड इफेक्ट नहीं प्रतीत हो रहा है।
तो जो अस्पताल प्रशासन है उसके द्वारा क्या निर्देश दिया गया है आपको?
अस्पताल प्रशासन द्वारा निर्देश यह दिया गया है कि आप घर में रहिए, ज़्यादा लोगों से मिलिए नहीं, डिस्टेंस बना के रहिए, कहीं बाहर निकलिए तो ये नाक पे मास्क लगा के जाइए। फिर चौदह दिन बाद फिर मुझे बुलाया जाएगा, पंद्रहवां दिन,
तो सात दिन के बाद फिर आपको जाना है?
चौदह दिन के बाद, हाँ पंद्रहवां दिन जाना है मुझे, फिर एक वैक्सीन ट्रायल होगा।
चौदह दिन के बाद, तो फिर एक वैक्सीन, इस तरह के कितने वैक्सीन दिए जाएंगे?
अभी दो वैक्सीन दिए जाएंगे। उसके बाद हमारे शरीर को चेक किया जाएगा,
हम्म,
इम्यूनिटी पावर बढ़ी है, घटी है, क्या होता है, उसके बाद ही कुछ हो सकेगा।
उसके बाद वैक्सीन देने के बाद फिर वायरस इंजेक्ट किया जाएगा।
पहले तो दो करने के बाद ही आपका क्या आता है उसके बाद ही करेगा। एक आ, आ, एक हो चुका, उसके चौदह दिन के बाद फिर दोबारा इंजेक्ट किया जाएगा यही वैक्सीन। उसके बाद फिर आपका शरीर का क्या स्थिति रहता है उसके बाद वायरस टच करेगा।
तो Patna AIIMS में सात लोगों पे ह्यूमन ट्रायल हो चुका है। पहला जो वैक्सीन है लोग, लोगों को दे दे दिया गया है। इसके बाद रिपोर्ट आने का इंतजार है। उसके बाद चौदह दिन के बाद दोबारा दूसरा वैक्सीन दिया जाएगा। अब इसके बाद ही अस्पताल प्रशासन आगे की रणनीति पे विचार कर सकता है। पटना से जनतंत्र टीवी के लिए अभिषेक सिंह की रिपोर्ट।